हेलो गाइज, I hope you all are doing very well तो गाइज, आज हम करने वाले हैं गनेश special photo shoot of newborn सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया एक orange t-shirt इसको मैंने अल्रेडी फोल्ड किया हुआ था 3 फोल्ड में और उसके वाल मैंने इस तरह से उसे shape दे दी दोनों तरफ से थोड़ा सा slanting type में और इसके वाल मैंने एक रॉंपर लिया अपने बेवी का और इस तरह से उसे body shape में आपर ऐसे रख दिया इसके वाल मैंने एक दूसरा रॉंपर लिया यलो कलर का जिससे मैं बनाने वाली वाली फेस गनेशी का तो देखे इस तरह से बहुत ही simple way में ये बन गया था इसमें कुछ जादा मैनत नहीं करनी पड़ेगी आप देखे पर इस तरह से इसे फोल्ड कर दीजे थोड़ी सी हाँ एकदम ठीक सी शेफ देने के लिए थोड़ा सा इदर उदर करना पड़ रहा था बट इडिन्ट टू मुश टाइम तो इस तरीके से मैंने शेफ दिया गड़ेशी के चहरे का अब यहाँ पर मैंने ना कुछ ब्लूबरीज लिए हैं दो ब्लूबरीज लिए जैसे मैंने आइस बनाई है आप यूज कर सकते हैं बटन भी यहाँ पर और इसके बाद मैंने कैरेट्स से ना यह एक टीके की शेफ तिलक जो तैब गनेजी का उसकी शेफ दी प्लस यह तीन स्ट्रिप्स काट ली जैसे मैंने उनके सून के उपर जो तीन लाइन होती है उसकी मैंने शेफ दे दिया है उसके वाँ मैंने एक गैप ली बेबी की और उनको गैप बना दी और सेम यहाँ पर मैंने बेबी शूज लिए और उनके पैरों में ऐसे शूज बना दी तो बस य रॉमपर के अंदर गुसा दी ताकि ऐसा लगे कि हाथ में उन्होंने तीन बलून्स पकड़े हुए है और इसके बाद मेरे पास निकला के लिए टॉय था रैट का ही तो जो गनेशी का तो फिरेंड गनेशी का तो वाहन ही रैट है तो हमने यहाँ पे उनका फिरेंड बना दि बेबी को सेट करना बड़ हाँ फॉर्चुनेटली हो गया था थोड़े देर बाद उसको थोड़ा से डाइवर्ट करके हमने सेटल कर दिया था और इस तरीके से हमने किया प्यारा से फोटो शूट एंड में मैं आपको पिच्चर जिखाऊंगी कि कितनी प्यारी पिच्चर प्यारी थी यह देखे फाइनली उसने हाथ पकड़ लिया हमारे मुसक जी का पट वो हिला के दरुदर करने लगी विट इस ओके बहुत मज़दार फोटो शाये देखे फोटो कितनी क्यूट क्यूट फोटो शाये ना लगा कैसा आपको सेट अप ये प्लीज जरूर कमिन कर के बताईएगा थैंक ये सो मुच फॉर वाचिंग और येस डों फोगेट तो लाइक शेर और सब्सक्राइब